नमस्कार, vision I A S के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यू पी एस सी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। B S six stage two के विश्व के पहले प्रोटोटाइप इलेक्ट्रीफाइड फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल को लॉन्च किया गया। वस्त्र मंत्रालय ने तकनीकी वस्त्रों में आकांक्षी नवप्रवर्तकों में अनुसंधान और उद्यमिता के लिए स्टार्ट-अप दिशा निर्देशों को अनुमति प्रदान की। संयुक्त राष्ट्र बाल अधिकार समिति ने पहली बार बाल अधिकारों और पर्यावरण पर मार्गदर्शन प्रदान किया। ऑटोमोबाइल और ऑटो कंपोनेंट्स के लिए उत्पादन से संबद्ध प्रोत्साहन योजना को एक और वर्ष तक के लिए बढ़ा दिया गया। पूरी तरह से अनुक्रमित Y गुणसूत्र ने इकतालीस नए जीन्स की जानकारी दी और मानव जीनोम में तीस मिलियन नए क्षार शामिल किए गए। ग्रामीण विकास मंत्रालय ने आधार आधारित भुगतान प्रणाली की प्रगति की समीक्षा की। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। B S six stage two के विश्व के पहले प्रोटोटाइप इलेक्ट्रीफाइड फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल को लॉन्च किया गया है। इस वाहन में फ्लेक्स फ्यूल इंजन के साथ साथ एक इलेक्ट्रिक पावर ट्रेन भी मौजूद होगा। ये इथेनॉल का उच्च मात्रा में उपयोग करेगा और बेहतर ईंधन दक्षता प्रदान करेगा। फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल में एक आंतरिक दहन इंजन लगा हुआ है। ये इंजन एक से अधिक प्रकार के ईंधन या ईंधनों के मिश्रण पर संचालन कर सकता है। उदाहरण के लिए ई पचासी, इसमें पिचासी प्रतिशत इथेनॉल ईंधन और पंद्रह प्रतिशत तक गैसोलीन या मात्रा के हिसाब से अन्य हाइड्रोकार्बन होते हैं। इसका लाभ ये होता है कि ये कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर जैसे हानिकारक प्रदूषकों का बहुत कम उत्सर्जन होगा। साथ ही कच्चे तेल पर आयात निर्भरता में कमी आएगी। लेकिन दोष ये है कि पारंपरिक गैसोलीन ईंधन की तुलना में बहुत कम माइलेज मिलेगी और इथेनॉल के उत्पादन के लिए बहुत ज्यादा जल की खपत करने वाली फसलों को उगाया जाएगा। Bharat stage six Bharat stage six उत्सर्जन मानक आंतरिक दहन इंजन और स्पार्क इग्निशन इंजन उपकरण से वायु प्रदूषण के आउटपुट को नियंत्रित करने के लिए निर्धारित किए गए हैं। आपको बता दें कि सरकार ने बी एस फोर के बाद सीधा बी एस सिक्स उत्सर्जन मानकों को लागू कर दिया है। बी एस छह मानक एक अप्रैल दो हज़ार बीस से प्रभावी हुए थे। बी एस चार से सीधे बी एस छह उत्सर्जन मानकों को अपनाने से ईंधन की गुणवत्ता में महत्वपूर्ण रूप से सुधार हुआ है। ऐसा इस कारण हुआ है कि बी एस सिक्स मानकों के तहत अनुमेय सल्फर की मात्रा को अस्सी प्रतिशत तक घटा दिया गया है, यानी कि पचास पार्ट्स प्रति मिलियन से कम करके अधिकतम दस पार्ट्स प्रति मिलियन कर दिया गया है। और आइए अब चर्चा करते हैं इथेनॉल मिश्रित पेट्रोल कार्यक्रम के बारे में। इथेनॉल आपूर्ति वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए पेट्रोल में औसतन दस प्रतिशत इथेनॉल के मिश्रण के लक्ष्य को जून दो हज़ार बाईस में ही प्राप्त कर लिया गया था। जैव ईंधनों पर राष्ट्रीय नीति दो हज़ार अठारह ने इथेनॉल आपूर्ति वर्ष दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक पेट्रोल में बीस प्रतिशत तक इथेनॉल मिश्रण का लक्ष्य निर्धारित किया है।
और आइए बात करते हैं अगली खबर की। वस्त्र मंत्रालय ने तकनीकी वस्त्रों में आकांक्षी नवप्रवर्तकों में अनुसंधान और उद्यमिता के लिए स्टार्ट-अप दिशा निर्देशों को अनुमति प्रदान की है। इन दिशा निर्देशों के मुताबिक तकनीकी वस्त्रों में स्टार्ट-अप इकोसिस्टम विकसित किया जाएगा। इससे विशेष उपक्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। उदाहरण के लिए जैव निम्नीकरणीय और संधारणीय वस्त्र, उच्च प्रदर्शन करने वाले और विशेषीकृत रेशे तथा स्मार्ट टेक्सटाइल आदि। वहीं इन दिशा निर्देशों में वित्तीय सहायता का भी प्रावधान किया गया है। ये प्रोटोटाइप्स को प्रौद्योगिकियों और उत्पादों में रूपांतरित करने तथा बाद में उनका वाणिज्यीकरण करने के लिए व्यक्तियों और कंपनियों को समर्थन के रूप में अनुदान देते हैं। स्टार्टअप्स को अठारह महीनों की अवधि के लिए पचास लाख रुपए तक का अनुदान दिया जाएगा। इसके अलावा इंक्यूबेटर्स को कुल अनुदान का अतिरिक्त दस प्रतिशत दिया जाएगा। प्रमुख संस्थानों को भी समर्थन दिया जा रहा है। I I T Delhi, National Institute of Fashion Technology, N I F T Mumbai आदि को वेधशाला अवसंरचना को अपग्रेड करने और तकनीकी वस्त्रों में नवीन डिग्री कार्यक्रम प्रस्तुत करने के लिए अनुमोदन प्राप्त हुआ है। तकनीकी वस्त्र अभियांत्रित यानी कि इंजीनियर्ड वस्त्र सामग्री और उत्पाद होते हैं। इनका मुख्य तौर पर इनके प्रदर्शन और क्रियात्मक गुणों के कारण उपयोग किया जाता है। ये आकर्षक और सुंदर परिधान नहीं होते हैं। तकनीकी वस्त्रों को व्यापक रूप से बारह श्रेणियों में विभाजित किया गया है। Agrotech, Buildtech, Meditech, Ocotech, Geotech, Clothtech, Hometech, Indutech, Sporttech, Protech, Packtech और मोबिलटेक। तकनीकी वस्त्रों के लिए कई पहलें शुरू की गई हैं, जैसे कि इकतीस तकनीकी वस्त्रों के लिए गुणवत्ता नियंत्रण आदेश जारी किए गए हैं। भारत को तकनीकी वस्त्रों में विश्व में अग्रणी बनाने के लिए राष्ट्रीय तकनीकी वस्त्र मिशन लॉन्च किया गया है। इसे वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस से वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस तक की अवधि के लिए लागू किया गया है। इसके घटकों में है अनुसंधान, नवाचार और विकास, प्रोत्साहन तथा बाजार कार्यक्रम, निर्यात संवर्धन, शिक्षा, प्रशिक्षण और कौशल विकास। और अब बात करते हैं बाल अधिकारों और पर्यावरण संरक्षण के बारे में। संयुक्त राष्ट्र बाल अधिकार समिति ने पहली बार बाल अधिकारों और पर्यावरण पर मार्गदर्शन जारी किया है। नवीन मार्गदर्शन को औपचारिक रूप से जनरल कमेंट नंबर छब्बीस कहा गया है। ये मार्गदर्शन बच्चों के स्वच्छ, स्वास्थ्यप्रद और सतत पर्यावरण में रहने के अधिकार की पुष्टि करता है। ये संयुक्त राष्ट्र बाल अधिकार अभिसमय के तहत राज्य के दायित्वों की व्यापक व्याख्या करता है। इसका लक्ष्य बाल अधिकारों पर पर्यावरण निम्नीकरण और जलवायु परिवर्तन के नकारात्मक प्रभावों का शमन करना है। जनरल कमेंट नंबर छब्बीस ने ये सिफारिशें की हैं कि तिहरे ग्रहीय संकट, जिसमें कि जलवायु आपात, जैव विविधता ह्रास और व्यापक प्रदूषण, ये तीन ग्रह के सबसे बड़े संकट हैं। इनका विस्तार और परिमाण वैश्विक स्तर पर बाल अधिकारों के समक्ष तात्कालिक और प्रणालीगत खतरा है। देशों को इन खतरों से निपटने के लिए कई उपाय करने चाहिए, जैसे कि वाणिज्यिक गतिविधियों से होने वाले पर्यावरणीय नुकसान से बच्चों को बचाना चाहिए, न्याय तक पहुंच प्राप्त करने के लिए बच्चों के अनुकूल साधन और माध्यम उपलब्ध करवाने चाहिए, जलवायु वित्त पोषण अंतरालों को समाप्त करना चाहिए। आपको बता दें कि U N C R C को उन्नीस सौ नवासी में अपनाया गया था। ये जीवन, स्वास्थ्य, स्वच्छ जल, उत्तरजीविता तथा विकास सहित अन्य बाल अधिकारों को भी रेखांकित करता है। इसकी भारत सहित एक सौ छियानवे देशों ने अभिपुष्टि की है। CRC यानी बाल अधिकार समिति अठारह स्वतंत्र विशेषज्ञों का एक निकाय है। ये U N C R C के पक्षकारों द्वारा इसके कार्यान्वयन की निगरानी करता है। आपको बता दें कि बच्चों पर जलवायु परिवर्तन के काफी प्रभाव होंगे। जलवायु परिवर्तन के कारण होने वाले विस्थापन से बच्चों के अधिकारों के समक्ष व्यापक जोखिम है। साथ ही खराब पोषण, शिक्षा की हानि आदि के कारण विकास क्षमता पर दुष्प्रभाव पड़ेगा। इसके अलावा गंभीर बीमारियों के प्रति सुभेद्यता बढ़ गई है और शारीरिक तथा भावनात्मक सुभेद्यताएं जैसे मानसिक तनाव आदि बच्चों में इसके प्रभाव देखे जा रहे हैं। अगला टॉपिक है ऑटोमोबाइल और ऑटो कंपोनेंट्स के लिए उत्पादन से संबद्ध प्रोत्साहन योजना को एक और वर्ष तक के लिए बढ़ा दिया गया है। सरकार ने वार्षिक योजना की बजाय तिमाही आधार पर प्रोत्साहन राशि वितरित करने का भी निर्णय लिया है। ऑटोमोबाइल और ऑटो कंपोनेंट उद्योगों के लिए PLI योजना PLI ऑटो शुरू की गई है। इसका नोडल मंत्रालय भारी उद्योग मंत्रालय है। इसका उद्देश्य एडवांस्ड ऑटोमोटिव टेक्नोलॉजी आधारित उत्पादों की आपूर्ति श्रृंखला को आगे बढ़ाना है। एडवांस्ड ऑटोमोटिव टेक्नोलॉजी यानी ए ए टी की स्वदेशी आपूर्ति श्रृंखला में नए निवेश के लिए अठारह प्रतिशत तक का प्रोत्साहन प्रदान किया जाएगा। साथ ही उच्च समृद्धि हासिल करने के लिए दो प्रतिशत तक का अतिरिक्त प्रोत्साहन प्रदान किया जाएगा। इसका आधार वर्ष प्रोत्साहन के लिए बिक्री आधारित पात्रता की गणना के लिए आधार वर्ष को दो हजार उन्नीस बीस रखा गया है। और ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को प्रोत्साहन देने के लिए शर्तें हैं, न्यूनतम पचास प्रतिशत घरेलू मूल्यवर्धन होना चाहिए। साथ ही हाइब्रिड और इलेक्ट्रिक वाहनों का तीव्र अंगीकरण एवं विनिर्माण। फेम योजना टू के तहत पात्रता का प्रभाव ये है कि इलेक्ट्रिक वाहन निर्माताओं को PLI योजना के तहत देय प्रोत्साहन फेम टू योजना के तहत दिए जाने वाले प्रोत्साहन के अलावा है। इसमें परियोजना प्रबंधन एजेंसी है I F C I limited, जो सार्वजनिक क्षेत्र की एक गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी है। इसकी उपलब्धि ये है कि योजना के तहत पचानवे कंपनियों को शामिल किया गया है। अगले पांच वर्षों में सड़सठ हजार छह सौ नब्बे करोड़ रुपए के कुल खर्चे का प्रावधान किया गया था और इसमें तीस जून दो हजार तेईस तक दस हजार सात सौ पचपन करोड़ रुपए का निवेश किया जा चुका है। सरकार का लक्ष्य ये है कि भारत की जी डी पी में ऑटोमोबाइल क्षेत्र का योगदान बढ़ाकर बारह प्रतिशत करना, जो वर्तमान में सात दशमलव एक प्रतिशत है। इस क्षेत्र में रोजगार सृजन को पचास मिलियन तक बढ़ाना है, जो वर्तमान में सैंतीस मिलियन है। अगली खबर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से संबंधित है। पूरी तरह से अनुक्रमित Y गुणसूत्र ने इकतालीस नए जीन्स की जानकारी दी है और मानव जीनोम में तीस मिलियन नए क्षार शामिल किए गए। Y अंतिम मानव गुणसूत्र है। इसे एंड टू एंड या टी टू टी, जिसे टेलोमेयर टू टेलोमेयर अनुक्रमित किया गया है। टेलोमेयर डी एन ए अनुक्रम और प्रोटीन से बनी संरचनाएं हैं। ये गुणसूत्र के सिरे को ढकती हैं और उसकी रक्षा करती हैं। गुणसूत्र प्रोटीन और डी एन ए के एक अणु से बनी धागे जैसी संरचनाएं हैं। ये जीनोमिक जानकारी को एक कोशिका से दूसरी कोशिका तक ले जाने का काम करती हैं। ये उपलब्धि कई मामलों को समझने में मदद करेगी, जैसे कि सेक्स के लिए जीन की कार्यप्रणाली और शुक्राणु का कार्य, Y गुणसूत्र का विकास, कुछ मिलियन वर्षों में Y गुणसूत्र के विलुप्त हो जाने के पूर्वानुमान के बारे में। Y गुणसूत्र दो मानव सेक्स गुणसूत्रों में से एक है, दूसरा गुणसूत्र एक्स है। मानव जीनोम में बाईस युग्म ऑटोसोम होते हैं और एक युग्म सेक्स क्रोमोसोम होता है। जैसे महिलाओं में एक्स एक्स होता है और पुरुषों में एक्स वाई क्रोमोसोम होता है। Y गुणसूत्र पुरुष निर्धारक गुणसूत्र है क्योंकि इसमें एस आर वाई जीन होता है। ये टेस्टिस जैसी कुछ लैंगिक विशेषताओं के विकास के लिए जिम्मेदार होता है। एक्स गुणसूत्र के विपरीत Y गुणसूत्र छोटा होता है और इसमें कुछ जीन होते हैं। एक्स पर लगभग एक हजार जीन्स की तुलना में Y पर केवल सत्ताईस जीन होते हैं। Y गुणसूत्र में बड़ी मात्रा में जंक डी एन ए भी मौजूद होता है। ये वो अनुक्रम है जो लक्षणों के विकास में योगदान नहीं देता है। अगली खबर है, ग्रामीण विकास मंत्रालय ने आधार आधारित भुगतान प्रणाली की प्रगति की समीक्षा की है। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना मनरेगा के तहत मजदूरी भुगतान के लिए भुगतान के मिश्रित माध्यम को इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक के लिए बढ़ा दिया गया है। इस मिश्रित माध्यम में राष्ट्रीय स्वचालित समाशोधन गृह नाच और एबीपीज शामिल हैं। एबीपीज यानी आधार आधारित भुगतान प्रणाली। वर्तमान में मनरेगा लाभार्थियों के वेतन का भुगतान लाभार्थी की आधार आधारित भुगतान प्रणाली की स्थिति के आधार पर एबीपीज या नाच का उपयोग करके किया जा सकता है। विकल्प एक है आधार आधारित भुगतान प्रणाली यानी एबीपीएस। यदि कोई लाभार्थी एबीपीएस सक्षम है तो भुगतान केवल एबीपीएस के माध्यम से ही किया जाएगा। और विकल्प दो है नाच। यदि कुछ तकनीकी कारणों आदि की वजह से लाभार्थी एबीपीएस के लिए सक्षम नहीं है तो मजदूरी का भुगतान करने के लिए नाच का उपयोग किया जा सकता है। नाच यानी राष्ट्रीय स्वचालित समाशोधन गृह। आधार आधारित पेमेंट ब्रिज प्रणाली यानी एबीपीएस की अगर हम बात करें तो मनरेगा ने आधार सक्षम भुगतान को नहीं अपनाया है, बल्कि इसने आधार आधारित पेमेंट ब्रिज प्रणाली को स्वीकार किया है। एबीपीएस एक विशिष्ट भुगतान प्रणाली है। इसका कार्यान्वयन भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम ने किया है। ये लाभार्थियों के आधार सक्षम बैंक खातों में सरकारी सब्सिडियों और लाभों को इलेक्ट्रॉनिक रूप से प्रेषित करने के लिए आधार संख्या को प्रमुख कुंजी के रूप में उपयोग करता है। एबीपीएस भुगतान अनुदेशों का पालन करने का एक तरीका है। इसमें अंततः भुगतान बैंक खाते में जमा हो जाता है। एक बार योजना डेटाबेस में आधार अपडेट हो जाने के बाद लाभार्थी को स्थान परिवर्तन या बैंक खाता संख्या में बदलाव के कारण खाता संख्या अपडेट करने की जरूरत नहीं होती है। धनराशि उस खाते में स्थानांतरित की जाती है जो आधार से जुड़ा होता है। राष्ट्रीय स्वचालित समाशोधन गृह यानी कि नाच भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम द्वारा विकसित एक वेब आधारित समाधान है। ये इंटरबैंक बड़ी मात्रा में दोहराए जाने वाले और आवधिक प्रकृति के इलेक्ट्रॉनिक लेन देन को सुगम बनाने में मदद करते हैं। और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों के बारे में। सोशल स्टॉक एक्सचेंज। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी ने गैर लाभकारी संगठनों के लिए सुगमतापूर्वक धन जुटाने के लिए न्यूनतम निर्गम आकार की सीमा को कम करने का प्रस्ताव प्रस्तुत किया है। सोशल स्टॉक एक्सचेंज सेबी द्वारा विनियमित प्लेटफॉर्म है। यहाँ लाभ अर्जक सामाजिक उद्यम और एन पी ओ सामाजिक उद्देश्यों से धन जुटा सकते हैं। पूंजी जुटाने के लिए सामाजिक उद्यमों और स्वैच्छिक संगठनों को सूचीबद्ध करने के लिए सोशल स्टॉक एक्सचेंज का विचार केंद्रीय बजट दो हज़ार उन्नीस बीस में प्रस्तुत किया गया था। यहाँ पूंजी इक्विटी, ऋण या म्यूचुअल फंड की तरह जुटाई जाती है। सामाजिक उद्यमों में राजस्व उत्पन्न करने वाला ऐसा व्यवसाय शामिल होता है जिसका प्राथमिक लक्ष्य एक सामाजिक उद्देश्य प्राप्त करना होता है। उदाहरण के लिए स्वास्थ्य देखभाल या स्वच्छ ऊर्जा प्रदान करना। अगला टॉपिक है आत्मसम्मान विवाह। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने ये निर्णय दिया है कि वकील हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ पचपन की धारा सात ए के तहत परस्पर सहमत दो वयस्कों के बीच आत्मसम्मान विवाह समारोह पूर्वक संपन्न करवा सकते हैं। ऐसे विवाह को तमिल में सुय मर्यादई या सीर तिरुता कहा जाता है। साथ ही ऐसे विवाह की सार्वजनिक घोषणा करना आवश्यक नहीं है। हिंदू विवाह अधिनियम की धारा सात ए उन्नीस सौ सड़सठ में जोड़ी गई थी। ये केवल तमिलनाडु पर लागू होती है। ये धारा आत्मसम्मान और पंथ निरपेक्ष विवाह पर विशेष प्रावधान से संबंधित है। आत्मसम्मान विवाह किसी युगल को बिना किसी पंडित के और मित्रों, रिश्तेदारों तथा अन्य व्यक्तियों की उपस्थिति में एक संयुक्त घोषणा के माध्यम से अपने विवाह को संपन्न करने की अनुमति देता है। प्रशांत दशकीय दोलन। कुछ अध्ययनों के मुताबिक पी डी ओ यानी पैसिफिक डिकेडल ओसिलेशन भविष्य में भूमध्य रेखा के समीप और ज्यादा चक्रवातों के निर्माण का कारण बन सकता है। पैसिफिक डिकेडल ऑसिलेशन समुद्री सतह तापमान पर आधारित एक जलवायु चक्र है। ये उत्तर पूर्वी प्रशांत महासागर में समुद्र की सतह के तापमान में विसंगतियों को दर्शाता है। पैसिफिक डिकेडल ऑसिलेशन प्राकृतिक रूप से होने वाली एक परिघटना है। ये परिघटना गर्म और ठंडे चरणों के बीच घटित होती रहती है। प्रत्येक चरण लगभग बीस से तीस वर्षों तक रहता है। इसे अक्सर दीर्घावधि तक प्रभावी रहने वाले प्रशांत जलवायु परिवर्तनशीलता के एक अल्नीनो प्रतिरूप के रूप में वर्णित किया जाता है। जलवायु पर इसका प्रभाव ये होता है कि ठंडी और गर्म जलराशियों की अवस्थिति में परिवर्तन हो जाता है। इससे जेट स्ट्रीम का मार्ग बदल जाता है। अब बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ। कृषि से संबंधित ग्रीन हाउस गैसों पर वैश्विक अनुसंधान गठबंधन। न्यूजीलैंड के मंत्री ने भारत को जी आर ए में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया है। ये आमंत्रण कृषि पर जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को कम करने से जुड़े शोध को साझा करने के लिए दिया गया है। जी आर ए को दो हज़ार नौ में लॉन्च किया गया था। इसे कृषि से संबंधित ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन के प्रभाव को कम करने के लिए अनुसंधान में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और निवेश को बढ़ावा देने के लिए लॉन्च किया गया था। इसका उद्देश्य धान, फसल उपजाने और पशुधन जैसे कृषि उपक्षेत्रकों में उत्सर्जन शमन से जुड़े अनुसंधान प्रयासों को गहरा करना और व्यापक बनाना है। वर्तमान में इसके सड़सठ सदस्य देश हैं। भारत इसमें शामिल नहीं है। और आइए बात करते हैं अगले टॉपिक की। प्रवासन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय पर कंपाला मंत्री स्तरीय घोषणा पत्र।
इस घोषणा पत्र को कंपाला घोषणा पत्र के नाम से भी जाना जाता है। लगभग अड़तालीस अफ्रीकी देशों ने इसे अपनाने के लिए सहमति व्यक्त की है। इसका उद्देश्य महाद्वीप में मानव गतिविधियों और जलवायु परिवर्तन के संबंध को रेखांकित करना है। घोषणा में पांच विषयों से जुड़ी चिंताओं को दूर करने के लिए सहयोग बढ़ाने का आह्वान किया गया है और ये पांच विषय हैं: लगातार जारी मरुस्थलीकरण और भूमिक्षरण, पारिस्थितिकी तंत्रों का असंधारणीय उपयोग, जलवायु परिवर्तन और आपदाओं के कारण लोगों का अनियोजित प्रवासन, जलवायु परिवर्तन के प्रभाव पर डेटा और तुलनात्मक आंकड़ों की कमी तथा जलवायु संकट के खिलाफ प्रतिक्रिया के लिए साझेदारियों और वित्त पोषण की सीमाएं। और आइए अब बात करते हैं पिछले दिनों चर्चा में रहे चंद्रयान तीन के बारे में। प्रज्ञान रोवर द्वारा कुछ खोजें की गई हैं। चंद्रयान तीन के रोवर मॉड्यूल प्रज्ञान ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास सल्फर की मौजूदगी की पुष्टि की है। इसकी पुष्टि रोवर पर लगे लेजर इंड्यूस्ड ब्रेकडाउन स्पेक्ट्रोस्कोप उपकरण द्वारा उसी स्थान पर मापन के माध्यम से की गई थी। रोवर ने aluminium, calcium, iron, chromium, titanium, manganese, silicon और ऑक्सीजन सहित अन्य तत्वों की मौजूदगी का भी पता लगाया है। इससे पहले विक्रम लैंडर पर लगे चंद्र surface thermophysical experiment ChaSTE payload ने चंद्रमा की सतह पर तापमान में ज्यादा अंतर का पर्यवेक्षण किया था। ये मिशन छह सितंबर तक चंद्रमा पर सूर्यास्त होने तक जारी रहेगा। राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन mission N S C E M, इसका लक्ष्य दो हज़ार सैंतालीस तक सिकल सेल के आनुवंशिक प्रसार को समाप्त करना है। राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन को सत्रह उच्च फोकस वाले राज्यों में लागू किया गया है। इसमें जागरूकता, समग्र आबादी की स्क्रीनिंग और परामर्श शामिल है। सिकल सेल लाल रक्त कोशिकाओं से जुड़े आनुवंशिक विकारों का एक समूह है। आरबीसीज में हीमोग्लोबिन होता है। इस रोग में आरबीसीज के आकार में परिवर्तन हो जाता है। कोशिका एक साधारण डोनट के आकार से बदल करके अर्धचंद्राकार या दराती के आकार की बन जाती है, जिससे शरीर में रक्त का प्रवाह अवरुद्ध हो सकता है। इससे क्रोनिक एनीमिया, अंगों की क्षति आदि हो सकती है। भारत में जनजातीय आबादी में ये बीमारी अधिक सामान्य है। वर्तमान में सिकल सेल रोग का एकमात्र इलाज रक्त और अस्थि मज्जा का प्रत्यारोपण है। स्पैमोफ्लैज। मेटा ने हजारों ऐसे फेसबुक अकाउंट हटा दिए हैं जो स्पैमोफ्लैज नामक अभियान का हिस्सा थे। स्पैमोफ्लैज एक व्यापक ऑनलाइन चीनी स्पैम ऑपरेशन था। ये चीन की प्रशंसा करता था और संयुक्त राज्य अमेरिका, पश्चिमी विदेश नीतियों एवं चीनी सरकार के आलोचकों के विरोध में पोस्ट करता था। पिछले साल रूस का डॉपलगैंगर नाम का एक ऐसा ही अभियान खबरों में था। ये यूरोप के मुख्य न्यूज आउटलेट्स की वेबसाइट की नकल करता था, साथ ही यूक्रेन रूस युद्ध के बारे में फर्जी स्टोरीज पोस्ट करता था, फिर उनके ऑनलाइन प्रसार का प्रयास करता था।
अगला टॉपिक है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। इस योजना के तहत केंद्र अतिरिक्त पचहत्तर लाख उज्ज्वला कनेक्शन प्रदान करेगा। इससे प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के कुल लाभार्थियों की संख्या दस करोड़ पैंतीस लाख हो जाएगी। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का उद्देश्य खाना पकाने का स्वच्छ ईंधन एल पी जी प्रदान करके महिलाओं और बच्चों की स्वास्थ्य की रक्षा करना है। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय ने दो हजार सोलह में प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना और दो हजार इक्कीस में उज्ज्वला टू पॉइंट जीरो योजना आरंभ की थी। इस योजना के तहत निःशुल्क एल पी जी कनेक्शन प्रदान किया जाता है। साथ ही प्रति कनेक्शन सोलह सौ रूपए की वित्तीय सहायता भी दी जाती है। ये वित्तीय सहायता cylinder, pressure regulator, L P G pipe, उपभोक्ता कार्ड और इंस्टॉलेशन चार्ज की लागत को कवर करने के लिए दी जाती है। और आइए बात करते हैं सुर्खियों में रहे व्यक्तित्व के बारे में। मेजर ध्यानचंद, उनतीस अगस्त को भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया गया। ये दिवस हॉकी के दिग्गज खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद की जयंती के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। मेजर ध्यानचंद फील्ड हॉकी के प्रसिद्ध भारतीय खिलाड़ी थे। उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठाईस के ओलंपिक में भारतीय टीम की जीत में प्रमुख योगदान दिया था। इस प्रतियोगिता में भारत ने हॉकी में अपना पहला स्वर्ण पदक जीता था। वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में उन्हें भारतीय टीम का कप्तान बनाया गया था। मेजर ध्यानचंद को वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। मेजर ध्यानचंद के जीवन मूल्य थे कर्तव्य के प्रति समर्पण और देशभक्ति।
इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपने लक्ष्य के लिए तत्पर रहिए और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और अब हमें यानी vision I A S की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।